Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 10 chapter 10 का नया topic, that is image formation by concave lenses. अगर अभी तक आप लोगों ने image formation by convex lenses नहीं देखी है तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखिए, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ स्टार्ट करने वाले हैं image formation by concave lens. उसके लिए सबसे पहले कुछ रूल्स हैं, वो मैं रूल्स यहाँ पर पहले आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। There are three rules, let us discuss. तो रूल्स डिफाइन करने के लिए मैंने यहाँ पर इमेज बना ली है। सबसे पहले कि ये है आपके Concave Lens, ये है ऑप्टिकल सेंटर, ये है फोकस, ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर। अगर आप लोगों को अभी तक नहीं पता कि ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है, फोकस, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, तो इंपॉर्टेंट टर्म्स डिफाइन करने के लिए एक वीडियो बनी हुई है जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। ये सारी टर्म्स आपको वहाँ पर पता चल जाएंगी कि कैसे कैसे डिफाइन की गई हैं। तो सबसे पहला रूल क्या होता है कि जो हमने कन्वेक्स में किया था, क्या कन्वेक्स में किया था हमने कि जब पैरेलल आती हैं तो वो फोकस से पास होती है लाइन। जब incident line, incident ray parallel आती है तो आफ्टर Refraction वो फोकस से पास होती है, राइट। तो यहाँ पर क्या है, Concave Lens है। Concave Lens का दूसरा नाम क्या होता है, डाइवर्जिंग, जो हम पढ़ चुके हैं। डाइवर्जिंग का मतलब क्या होता है कि अपने पाथ से डाइवर्ट हो जाती है, दूर चली जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहला केस क्या होगा कि जब पैरेलल आई और वो क्या हो गई, डाइवर्ज हो गई इस तरह से, पैरेलल इंसिडेंट पैरेलल आई और अपने पाथ से डाइवर्ज हो गई, तो इंसिडेंट और ये हो गई डाइवर्ज। लेकिन फर्स्ट रूल कहता क्या था कि जब कभी भी लाइन आपकी पैरेलल आ रही होती है तो वो फोकस से पास होती है, तो यहाँ पर भी फोकस से पास होगी। बस डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर हमें इमेजिनरी फोकस से पास कराना पड़ेगा, यानी कि हम अपनी इमेजिनेशन में उसको फोकस से पास कराएंगे। जैसे कि अगर मैं इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करूँ तो ये कैसे होगी, इस तरीके से फोकस से पास होगी। तो आप ये डॉटेड देख सकते हो, डॉटेड का मतलब है कि एक्चुअल में फोकस से पास नहीं हो रही है, ये हमें दिखाई दे रही है कि ये फोकस से पास होगी, राइट। तो सिमिलरली नेक्स्ट केस क्या था कि अगर वो फोकस पे आती है तो वो कहाँ जाती है, बिल्कुल पैरेलल जाती है। तो यहाँ पर भी सेम केस रहेगा कि फोकस पे आएगी और बिल्कुल पैरेलल जाएगी। तो कैसे फोकस से आने के बाद पैरेलल कैसे जाती है, लेट अस डिस्कस। तो ये Light रे जो कहाँ पर आने वाली है, फोकस पे आने वाली है, यानी कि इस डायरेक्शन में आने वाली है, यानी कि ताकि अगर मैं इसको आगे वर्चुअली एक्सटेंड करती हूँ
तो इसका मतलब क्या है कि ये इंसिडेंट रे फोकस की तरफ आ रही है।
तो हमने यहाँ पर इसको पास कराया है और आफ्टर Refraction ये कहाँ चलेगी, बिल्कुल पैरेलल चलेगी टू द प्रिंसिपल एक्सिस। तो ये हो गई इंसिडेंट टू फोकस पे, और जैसे ही रिफ्रैक्ट हुई वो चलेगी बिल्कुल सीधा parallel to the principal axis. Third case की अगर हम बात करें, बिल्कुल सेम जैसे कि कनकेव का था, जैसे कि कन्वेक्स का था, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर है कि ऑप्टिकल सेंटर से आएगी, बिना डाइवर्ट बिना कन्वर्ज हुए वो अनडेविएटेड अनकन्वर्जेस सीधा का सीधा बिल्कुल चली जाएगी। तो ऑप्टिकल सेंटर से आती आती बिल्कुल सीधी चली जाती है। तो ये थे कुछ rules for image formation for the concave lens. अब हम करने वाले हैं इमेजेस, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने बना लिए हैं लेंस, ये है आपका focus one, centre of curvature first. तो यहाँ आप लोगों की NCERT बुक में सेंटर ऑफ कर्वेचर वन को टू एफ वन भी लिखा गया है, सेंटर ऑफ कर्वेचर टू को टू एफ टू भी लिखा गया है। तो ये भी आप यूज़ कर सकते हो, ये भी यूज़ कर सकते हो, गलत कोई भी नहीं है। ये ऐसा क्यों लिखा गया कि आपको पता है कि जो फोकस का डबल कर दिया जाए तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। तो सी वन कब होगा, जब फर्स्ट फोकस का डबल कर दिया जाएगा। सी टू कब होगा, जब सेकंड फोकस का डबल कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप इसको टू एफ टू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला केस क्या है कि जब ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनिटी पे होता है, बहुत इन्फिनिटी पे है, तो जैसे ही इन्फिनिटी पे होता है तो वहाँ से रेज कैसे लेते हैं हम, पैरेलल लेते हैं, जैसे हमने कन्वेक्स में किया था। तो ये पैरेलल रेज ले रहे हैं हम, ली हमने पैरेलल, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता था, जब फर्स्ट रूल क्या कहता है कि अगर पैरेलल आ रही होती है वो क्या हो जाती हैं, बिल्कुल डाइवर्ज हो जाती हैं। तो हम इसको भी अब क्या कर देंगे, बिल्कुल डाइवर्ज कर देंगे। तो जैसे ही पैरेलल आई और लेंस के साथ टकराई और अपने पाथ से क्या हो गई, डाइवर्ज होगी। लेकिन रूल क्या कहता है, डाइवर्ज होने के बाद अगर हम उसको एक्सटेंड करते हैं बैकवर्ड साइड पर तो वो कहाँ मीट करती हैं, यस फोकस पे मीट करती हैं, दैट इज फर्स्ट रूल। तो यहीं से हम जब इसको एक्सटेंड करेंगे बैकवर्ड तो कहाँ मीट करेंगी, ये फोकस पे मीट करेंगी। इस तरह से मैं इसको डॉटेड बना रही हूँ। वाई डॉटेड, यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है मीट होती हुई, बट वो एक्चुअल में मीट नहीं हो रही हैं, वो एक्चुअल में डाइवर्ज हो रही हैं, राइट। तो एक्चुअल में तो मीट नहीं हो रही, वर्चुअली हमें इमेजिनेशन में मीट हो रही हैं, राइट। तो सबसे पहली क्या हुई, इमेजिनेशन है, डॉटेड है, तो इसकी नेचर क्या होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। इरेक्ट का मतलब सीधी बनेगी इमेज आपकी, राइट। दूसरी बात, साइज क्या है, बिल्कुल छोटा सा साइज है, तो साइज क्या रहेगा, डिमिनिश्ड, बहुत ही छोटा साइज रहेगा। थर्ड अगर हम बात करें तो बन कहाँ रही है, ये बन रही है एट एफ वन, तो at F one focus first. Similarly second case की अगर हम बात करें तो साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व करा डिफरेंट डिफरेंट जगह पर रख कर, जैसे कि हमने कन्वेक्स के केसेस किए थे, beyond C one, at C one, between C one F one, between O and F one, हर जगह पर रखकर उन्होंने देखा इमेज एक ही बन रही थी। कहाँ इमेज बन रही थी, वो बन रही थी between O and F one. तो सेकंड केस आपका क्या रहेगा, Between infinity and O, यानी कि अब ऑब्जेक्ट आप चाहे इन्फिनिटी से लेकर ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रख दो, इमेज कहाँ बनेगी आपकी वो हम अभी बनाकर देखते हैं कहाँ बनेगी। वैसे इमेज कहाँ बन रही थी, between O and F one. तो मैं कहीं भी ऑब्जेक्ट रखने वाली हूँ, जैसे हम रख देते हैं ऑब्जेक्ट यहाँ रख देते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपने ऑब्जेक्ट यहाँ रख दिया, कहीं भी आप रख सकते हो, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ, यहाँ, जहाँ मर्जी रख दो ऑब्जेक्ट। तो क्या देखा गया, देखा गया कि सबसे पहले तो पैरेलल, पैरेलल टू डाइवर्ज। तो पहला पहला रूल अप्लाई करते हैं यहाँ पर, इंसिडेंट पैरेलल हुई, Refraction के बाद क्या हो गई, डाइवर्ज होगी। तो फर्स्ट रूल क्या कहता है कि जब हम इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे तो वो कहाँ से पास करेगी, वो पास करेगी आपकी फोकस से, ठीक है, कर गई पास फोकस से। अब सेकंड क्या है, सेकंड आपका रूल क्या कहता था कि अगर वो फोकस पे पास होती है तो वो कहाँ जाती है, बिल्कुल स्ट्रेट जाती है। या दूसरा तीसरा रूल क्या कहता था, वो बिल्कुल अगर हम ऑप्टिकल सेंटर से पास कराते हैं तो वो सीधी की सीधी अनडेविएटेड चली जाती है। तो आप सेकंड भी अप्लाई कर सकते हो और थर्ड भी अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ अप्लाई करने वाली हूँ थर्ड, जो बहुत ईजी लग रहा है मेरे को बनाना। तो मैं यहाँ पर ये कर देते हैं, ओ से इसको पास करा देते हैं। तो जब हम इसको ओ से पास कराएंगे तो ये बिल्कुल इस तरीके की चली जाएगी, ठीक है। तो जैसे ही ये गई, ये इंसिडेंट, ये अनडेविएटेड ओ से चली गई, तो ये कहाँ मीट हुई है, ये मीट हुई है यहाँ पर, राइट। तो ये चीज़ क्या हो गई आपकी, ये हो गई इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट. तो हमने क्या किया है, सबसे पहले हमें कैसी दिखाई दे रही है, ये हमने डॉटेड बनाई है, मतलब एक्चुअल में तो नहीं मीट करी ना, तो ये क्या हो गई आपकी वर्चुअल एंड इरेक्ट हो गई इसकी नेचर। दूसरी बात करें, स्मॉल है साइज में ऑब्जेक्ट के साइज से स्मॉल है। थर्ड बात करें तो कहाँ बन रही है, between F one and O. तो ये क्या हो गया, कनकेव के लिए तो बहुत ही अच्छा हमें चीज़ मिल गई कि कहीं भी पड़ा हो ऑब्जेक्ट, इन्फिनिटी से लेकर ओ के बीच में कहीं भी पड़ा हो, इमेज कहाँ बनेगी, छोटी बनेगी और फोकस फर्स्ट और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बनेगी इमेज। सो, अब करते हैं इसके uses, uses of concave lens. तो Concave Lens का सबसे पहला यूज़ क्या है, concave lenses are employed in spectacles to correct short sightedness defect of vision. Concave lenses हम स्पेक्स में यूज़ करते हैं जिनको किसकी कम, किसकी डिफेक्ट होता है, जो दूर का देख नहीं पाते हैं। जैसे, जैसे कि जो भी लोग फोर्टी तक या फोर्टी फाइव तक जो होते हैं उनको दूर का चश्मा लगता है, यानी कि दूर की इमेज आपको अच्छे से दिखाई नहीं देती। जैसे कि आप कई बार आप ब्लैक बोर्ड नहीं अच्छे से देख पाते हो, तो उसे हम बोलते हैं शॉर्ट साइटेडनेस। उसका दूसरा नाम होता है मायोपिया।
तो जिसमें आप दूर की चीज़ों को अच्छे से क्लियर नहीं देख पाते, उसके लिए आप यूज़ करते हो Concave Concave Lens. अब ये किस तरह से यूज़ होते हैं उसकी हम डिटेल स्टडी करेंगे ह्यूमन आई चैप्टर के अंदर, दैट इज़ इलेवेंथ चैप्टर के अंदर। और इसमें नेक्स्ट इसका यूज़ क्या है, use in Galileo's telescope. Galileo एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपने टेलीस्कोप में Concave Lens का यूज़ किया था। Concave Lens का यूज़ कैसे हो रहा है कि अगर दूर से इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट पड़ा है तो वो कहाँ बनाते थे इमेज आपकी, वो बहुत ही छोटी सी इमेज बनती थी, फोकस में बनती थी इमेज, ठीक है। तो वो यूज़ किया था गैलीलियोस साइंटिस्ट ने अपने टेलीस्कोप के अंदर, जहाँ से वो दूर की इमेजेस को बहुत छोटा सा देख पाते थे। So that's all for this video.
Next video में हम कवर करेंगे लेंस फॉर्मूला एंड मैग्निफिकेशन।